नमस्कार, मैं संजीव कुमार आज रहस्यानुभूति पर संक्षेप में आपको बताना चाहता हूँ कि धार्मिक विश्वास का एक महत्वपूर्ण आधार रहस्यानुभूति है। रहस्यानुभूति एक विशिष्ट, अनूठी, रोमांचक, अद्वितीय एवं अद्भुत अनुभूति है, जिसका संबंध हमारी साधारण चेतना से न होकर असाधारण चेतना से होती है। रहस्यानुभूति धार्मिक अनुभूति का सार और इसकी पराकाष्ठा है। रहस्यानुभूति में सांसारिक अनुभवों, जादू टोना, गुप्त विद्या आदि से भिन्न होती है। वस्तुतः यह धार्मिक चेतना के तीनों पक्ष, ज्ञान, क्रिया और भावना के अनुरूप निर्मित ज्ञान मार्ग, कर्म मार्ग एवं भक्ति मार्ग की चरम पराकाष्ठा की स्थिति होती है। यह उपासना एवं प्रार्थना दोनों की चरम स्थिति है। इसमें अपने से परे की चेतना होती है और उसी का सातत्य मात्र बना रहता है। धार्मिक, प्रत्येक धार्मिक अनुभूति में रहस्यात्मकता का तत्व विद्यमान होता है। हिंदू, बौद्ध, इस्लाम, ईसाई आदि सभी धर्मों में रहस्यवाद की लंबी परंपरा दृष्टिगत होती है। रहस्यवाद को अंग्रेजी में मिस्टिज्म कहा जाता है। मिस्टिज्म शब्द की उत्पत्ति यूनानी भाषा के मऊ से हुई है, जिसका शाब्दिक अर्थ है मम, अर्थात मौन रहना। स्पष्ट है कि शाब्दिक दृष्टिकोण से यह एक ऐसी स्थिति को इंगित करता है जिसकी प्राप्ति होने पर साधक मौन हो जाता है। वस्तुतः रहस्यात्मक अनुभूति क्षणिक, व्यक्तिनिष्ठ, अद्भुत एवं दिव्य अनुभूति है, इसलिए इसका स्वरूप कुछ हद तक रहस्यमय है। सामान्य अनुभव की व्याख्या करने के लिए निर्मित हमारी साधारण भाषा इसका वर्णन करने में असमर्थ है। यही कारण है कि रहस्यानुभूति का वर्णन प्रायः प्रतीकों, उपमाओं या विरो या विरोधाभासों से युक्त भाषा के द्वारा किया जाता है, या फिर उसके संबंध में मौन का अवलंबन किया जाता है। इस संदर्भ में जे बेली कहते हैं, जिन्हें रहस्यात्मक अनुभूति हुई है, उनके लिए तर्क अनावश्यक है और जिन्हें ऐसी अनुभूति नहीं हुई है, उनके लिए तर्क बेकार है। प्रोफेसर ब्राइटमैन के अनुसार रहस्यवाद दैवी सत्ता की साक्षात अनुभूति है। डॉक्टर राधाकृष्णन के अनुसार रहस्यवाद एक अनुशासन है, जिसके द्वारा आध्यात्मिक उत्कर्ष प्राप्त किया जाता है। रहस्यवाद की विशेषताएँ। विलियम जेम्स ने रहस्यवाद की चार विशेषताएँ बतलाई हैं। रहस्यात्मक अनुभव आत्मनिष्ठ होता है, फिर भी उसको भाषा के साधारण प्रयोग में शब्दों के माध्यम से वर्णित नहीं किया जा सकता। उल्लेखनीय है कि यहाँ अवर्णनीयता का भाषा की दुर्बलता का द्योतक नहीं है, वस्तुतः रहस्यात्मक अनुभूति का विषय अद्भुत एवं अलौकिक है। इसी कारण वह लौकिक शब्दों के निर्वचन से परे है। दूसरा, आत्मनिष्ठ होते हुए भी रहस्यानुभूति उन व्यक्तियों के लिए ज्ञानात्मक होती है जो इसका अनुभव करते हैं। इस अनुभूति में उन्हें दिव्य सत्ता का ज्ञान होता है। तीसरा, रहस्यात्मक अनुभूति अल्पकालीन होती है, इसका निरंतर अस्तित्व नहीं रहता है। चौथा, रहस्यात्मक अनुभूति के दौरान रहस्यवादी को ऐसा महसूस होता है कि कोई उसके संपूर्ण व्यक्तित्व को संचालित कर रहा है। यहाँ केवल विचारों का सातत्य मात्र बना रहता है। ऐसे में अनुभूति करने वाले को अपने अस्तित्व का बोध नहीं होता, वह निष्क्रिय हो जाता है। अन्य विशेषताएँ भी हैं। रहस्यात्मक अनुभूति में एकता या अद्वैत की अनुभूति होती है। इस अनुभूति में कुछ क्षणों के लिए आत्मा और परमात्मा का तदात्म्य संबंध बूंद सागर की भांति हो जाता है। इसमें कर्ता अनुभव करता है कि सब कुछ एक है। कबीर के शब्दों में, लाली मेरे लाल की जित देखूँ तित लाल, लाली देखन मैं गई, मैं भी हो गई लाल।
रहस्यात्मक अनुभूति आकस्मिक होती है, आत्मनिष्ठ प्रकाश और बौद्धिक प्रदीपन की स्थिति होती है। रहस्यात्मक अनुभूति में अनुभवकर्ता कभी कभी अनंत सत्ता में निमग्न हो जाता है। इसी कारण वह निर्भयता एवं आनंद का अनुभव करता है। उसमें नैतिक उत्कर्ष की भावना अनुस्यूत होती है। रहस्यात्मक अनुभूति साक्षात ज्ञान है। इसमें रहस्यवादी ईश्वर या परमात्मा की सत्ता का साक्षात अनुभव करता है। रूडोल्फ ऑटो के अनुसार धार्मिक अनुभूति बुद्धिग्राह्य नहीं है, इसलिए रहस्यानुभूति स्वरूप है। यह अनुभूति विलक्षण और स्वर्गीय है। इसमें निम्न तत्व पाए जाते हैं: भय और विस्मय, अभिभूत होना, सर्वथा इतर भावना, सम्मोहन। रहस्यवाद के विभिन्न रूप स्टेस ने दो वर्गों में विभाजित किया है, बहिर्मुखी और अंतर्मुखी रहस्यवाद। बहिर्मुखी रहस्यवाद में रहस्यवादी बाह्य भौतिक जगत के मूल में एक आध्यात्मिक सत्ता का अनुभव करते हुए उसमें एकता, समन्वय, व्यवस्था, विशालता का अनुभव करता है। बाह्य रहस्यवाद की अभिव्यक्ति उपनिषद के इस महावाक्य में मिलती है, सर्वम खलुम इदम ब्रह्म। यहाँ सब ब्रह्म है। अंतर्मुखी रहस्यवाद में रहस्यवादी अपने भीतर ही आध्यात्मिक सत्ता का साक्षात अनुभव करता है। अंतर्मुखी रहस्यवाद की अभिव्यक्ति अयम आत्मा ब्रह्म, यह आत्मा ही ब्रह्म है, महावाक्य में हुई है। भारतीय परंपरा में रहस्यवाद अंतर्मुखी रही है। भारतीय धर्म और दर्शन में समाधि और अपरोक्षानुभूति द्वारा आत्मतत्व के उद्घाटन पर बल दिया जाता है। अद्वैतवाद के रहस्यवाद में ज्ञाता और ज्ञेय का भेद समाप्त हो जाता है। अहम ब्रह्मास्मि। भारतीय परंपरा में रहस्यात्मक अनुभूति को विलक्षणता और अनिर्वचनीयता पर विशेष ज़ोर दिया गया है। हेनरी बर्गसा के अनुसार रहस्यवाद के दो रूप हैं, अपूर्ण रहस्यवाद और पूर्ण रहस्यवाद। अपूर्ण रहस्यवाद में व्यक्ति ध्यान की अवस्था में रहता है, इसमें सृजनात्मकता नहीं होती। यह पूर्ण रहस्यवाद के पूर्व की अवस्था है। पूर्ण रहस्यवाद में आत्मा अपने को ईश्वर में विलीन कर देता है। इस प्रकार पूर्ण रहस्यवाद में आत्मा को ईश्वर का प्रत्यक्ष ज्ञान होने लगता है। पूर्ण रहस्यवाद में सृजनात्मकता, सक्रियता एवं प्रेम होता है। अपूर्ण रहस्यवाद में जहाँ भक्त ईश्वर की ओर अभिमुख होकर आनंद का अनुभव करता है, वहीं पूर्ण रहस्यवाद में भक्त में असीम बल आ जाता है। जिस प्रकार बाँध में अवरुद्ध जल बाँध टूटने पर एक महान जलधारा का रूप ले लेता है, उसी प्रकार भक्त भी दैविक शक्ति से अनुप्राणित हो जाता है और वह अपनी सृजनात्मक शक्ति का प्रयोग जनहितार्थ करने लगता है। इसी संदर्भ में वर्षा कहते हैं, सृष्टि का परम उद्देश्य यही है कि मानव अंत में रहस्यानुभूति की मदद से ईश्वर के समान ही सृजनत्व एवं देवत्व को प्राप्त करे। धन्यवाद, नमस्कार।